सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Welcome friends, सो स्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम मानसिक रोग को ठीक करने वाली एक दवा के बारे में जानेंगे। दवा का नाम है risperidone tablet. Risperidone दवा का जेनरिक नाम है, इसे हम दवा का मूल नाम भी कहते हैं। जब भी हम इसको मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाते हैं तो ये अपने मूल नाम के अलावा कई अन्य नामों से भी मिलती है, जिसे हम दवा का ब्रांड नेम कहते हैं और इन्हीं ब्रांड नेम से आप इस दवा को जानते हैं। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि Sizodon tablet, Risdone tablet, Respidone tablet, Rispon tablet और इसके अलावा भी कई अन्य नाम से भी आपके एरिया में मिल सकती है, क्योंकि जो ब्रांड नेम रहते हैं डॉक्टर और एरिया के अकॉर्डिंग अलग-अलग रहते हैं। इसी दवा के बारे में पूरी डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे, जैसे कि क्या स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, इसकी यूजेस क्या-क्या होते हैं, साइड इफेक्ट क्या होते हैं और कितनी मात्रा में डॉक्टर द्वारा दी जाती है और इसके सिमिलर कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं ये, और इसके अलावा कोई अन्य बातें भी जानेंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको risperidone tablet के बारे में मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Risperidone एक अटाइपिकल एंटीसाइकोटिक दवा है और इसे अटाइपिकल neuroleptic class में रखा गया है। Risperidone five H T two A तथा dopamine D2 receptor का एंटागोनिस्ट है, मतलब यह एक ही दवा इन दोनों ही रिसेप्टर के कार्य को बंद करती है और इन दोनों के कार्य को ब्लॉक करके ये बीमारी को ठीक करने का कार्य करती है। Risperidone की अगर हाफ लाइफ की बात करें तो ये 20 घंटे की हाफ लाइफ होती है और जब इसे ओरल रूट टेबलेट फॉर्म में लिया जाता है तो 70% इसकी bioavailability होती है। अगर बात करें इसके स्ट्रेंथ की, किन किन स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, तो risperidone मुख्य रूप से चार स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, जिसमें 0.5 मिलीग्राम, 1 मिलीग्राम, 2 मिलीग्राम तथा 4 मिलीग्राम की टेबलेट है। यहाँ पे जो 0.5 मिलीग्राम की टेबलेट ये एमडी माउथ डिसोल्विंग फॉर्म में आती है, जिसे बिना पानी डायरेक्ट मुंह में रख के लिया जा सकता है और ये फास्ट एक्टिंग के लिए होती है। अगर बात करें इसके यूजेस की, क्या-क्या इसके यूज़ होते हैं, तो जैसा कि एंटी साइकोटिक दवा है तो इसका मुख्य रूप से प्रयोग मानसिक रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है। जैसे कि यदि किसी व्यक्ति को schizophrenia, जिसे हम सिजोफ्रेनिया भी कहते हैं, यह एक प्रकार की स्थिति है जिसमें व्यक्ति को साइकोसिस की समस्या रहती है, व्यक्ति वास्तविकता तथा काल्पनिकता में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाता, जिसका जो लक्षण है उसमें व्यक्ति को भ्रम रहना है, मति भ्रम रहना, जिसे हेल्यूसिनेशन तथा डेल्यूसिनेशन कहते हैं। इसके अलावा अव्यवस्थित सोच व्यक्ति की हो सकती है, अजीब सी आवाज़ें उसको सुनाई दे सकती है तथा सोशल डिस्टेंसिंग वो रख सकता है, अपनों से दूर रहना शुरू कर सकता है। ये कुछ लक्षण उसमें दिखाई देते हैं, तो इस समय risperidone tablet डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है।
अगली बीमारी की बात करें तो वो है बाइपोलर डिसऑर्डर। यह बीमारी एक दोहरी स्थिति है जिसमें व्यक्ति कभी खुश होता है, कभी दुखी होता है, एक्साइटेड होना, डीमोटिवेट हो जाना इस बीमारी में देखा गया है। इस बाइपोलर की स्थिति में भी यह दवा प्रयोग ली जाती है। सामान्यतः बाइपोलर डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा लिथियम तथा डाइवेल्पोरेक्स दवा प्रयोग ली जाती है, परंतु जब बच्चों में तथा किशोर अवस्था के मरीजों में आवश्यकता होती है तो उस समय risperidone इस बीमारी को ठीक करने के लिए डॉक्टर प्रयोग लेते हैं। अगली बीमारी है ऑटिज्म। इसे हिंदी में हम आत्मकेंद्रितता कहते हैं। इस समय व्यक्ति अपने आप में खुश रहता है, ये दूसरों से बहुत दूर होने लग जाता है। कई बार इसमें व्यक्ति सुसाइडल अटेम्प्ट भी कर लेता है। व्यक्ति को सोशल रहने में प्रॉब्लम होती है, दूसरों को बातचीत करने में प्रॉब्लम होती है, तो इस समय में भी यह दवा देकर काफ़ी फ़ायदा दिया जा सकता है। अगली बीमारी है OCD, जिसे हम ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहते हैं। ये एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति छोटी-छोटी बातों को भूलने लगता है, जैसे कि गैस के सिलेंडर की नोब को बार-बार चेक करना, गेट के लॉक को बार-बार चेक करना, तो इसे हम OCD कहते हैं और यह समस्या को ठीक करने के लिए यह दवा दी जाती है। वैसे तो OCD के लिए SSRI selective serotonin reuptake inhibitor दवाओं का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि एस्सिटालोप्राम, सर्ट्रालीन, लेकिन जब इनसे अच्छी तरह से वो कंट्रोल नहीं कर पाते तो इनके साथ में risperidone tablet भी दी जाती है, जिससे कि OCD बीमारी को ठीक किया जा सके। और दोस्तों, हो सकता है इन सभी बीमारियों के अलावा किसी अन्य प्रकार की साइकेट्रिक डिसऑर्डर में डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग इस दवा का प्रयोग ले। अब जान लेते हैं risperidone tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को सिर दर्द होना, नींद आना, डिजीनेस लगना, वजन का बढ़ना, कब्ज होना, लॉस ऑफ लिबिडो मतलब काम इच्छा की कमी होना, ये कुछ नॉर्मल साइड इफेक्ट देखे गए हैं। और सीरियस साइड इफेक्ट में व्यक्ति सुसाइडल अटेम्प्ट कर सकता है, शुगर लेवल बहुत ही ज़्यादा व्यक्ति का बढ़ सकता है, इनवॉल्यूंटरी मसल का मूवमेंट हो सकता है, जैसे होठ का कम कंपाना लगातार हो सकता है, परमानेंट होता है। इसके अलावा पोस्चरल हाइपोटेंशन मतलब स्थिति को चेंज करने पर जो ब्लड प्रेशर है अचानक से गिर जाना और बुजुर्ग व्यक्तियों में स्ट्रोक तथा डायमेंशिया की शिकायत रहना, ये कुछ साइड इफेक्ट के तौर पर देखी गई। ये कुछ समस्याएं अगर आपको लगे, इसके अलावा कोई दूसरी समस्या लगे तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, जिससे कि सपोर्टिव मेडिसिन कुछ दी जा सके। जैसे कि जो पोस्चरल हाइपोटेंशन है उस समय सर जो SSRI दवाइयाँ हैं वह दी जाती है, जिससे कि इसको कंट्रोल किया जा सके। दोस्तों, वीडियो में आगे हम जान लेते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी मात्रा में डॉक्टर द्वारा ये दवा दी जाती है। वैसे तो जो दवा की डोज रहती है पेशेंट की एज, वेट तथा जो डिजीज़ के अकॉर्डिंग अलग-अलग रहती है। यहाँ पे हम इसकी जो कॉमन रिकमेंडेड डोज है उसके बारे में जान लेते हैं। इनिशियली एक मिलीग्राम risperidone tablet मरीज को दी जाती है। इसे दिन में एक बार या दिन में दो बार आवश्यकता अनुसार दी जाती है। इसे हमेशा खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है और जब इसे दिन में एक बार लेने की सलाह दी जाती है तो इसे सामान्यतः रात में लिया जाता है और शुरुआती चौदह दिन तक इन्हें इनिशियल ट्रीटमेंट रखा जाता है और चौदह दिन में जब पेशेंट को डिजायर इफेक्ट मिल जाता है तो उसके अकॉर्डिंग मेंटेन डोज में पेशेंट को आगे रखा जाता है, जो कि होता है दो मिलीग्राम से लगाकर बारह मिलीग्राम। जो मरीज को आवश्यकता होती है डोज घटाई या बढ़ाई जा सकती है और उसे एक महीने के लिए, छः महीने के लिए, एक साल के लिए, उससे ज़्यादा के समय के लिए भी दिया जा सकता है, पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग है। और अगर बात करें risperidone tablet के मैक्सिमम डोज की तो 16 मिलीग्राम प्रतिदिन डिवाइडेड डोज में दिया जाता है, इससे ज़्यादा risperidone नहीं दिया जाएगा। साथ ही आवश्यकता पड़ने पर risperidone के साथ में कुछ एस एस आर आई जैसे कि हमने जाना था एसिटालोप्राम, सर्टालिन, यह दी जाती है। Risperidone tablet को जब इसके सिमिलर दवा ओलेंजेपिन तथा क्यूटियापिन से कंपेयर किया जाता है तो उस समय risperidone ज़्यादा एक्टिव पाया गया है, क्योंकि ये जो न्यूरोट्रांसमीटर है उनके साथ रिएक्ट नहीं करता। इसी कारण से risperidone का जो यूजेज है डॉक्टर द्वारा ज़्यादा लिया जाता है। तो दोस्तों ये सामान्य सी जानकारी थी risperidone tablet के बारे में जो आपके लिए महत्वपूर्ण थी, मैंने बताई है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया जरूर से इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn of medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दो, पास में बेल आइकन इसे जरूर दबाएं जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन मिल सके, मैं सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn of medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.